हेलो फ्रेंड्स, पार्ट वन में आप लोगों ने देखा कि मैंने एक साइड का सस्पेंशन का सारा सिस्टम खोला और उसको डायग्नोज किया। अभी पार्ट टू स्टार्ट करते हैं और इसमें मैं दिखाता हूँ क्या क्या है। ये देखिए, इसमें भी यही प्रॉब्लम थी और खोलने का प्रोसेस था। मोस्टली मैंने आपको उस फर्स्ट पार्ट में आपको दिखा दिया था, इसलिए मैं ज़्यादा खोलने के प्रोसेस पे ध्यान नहीं दूंगा। सिंपल इसको पहले रिमूव करके आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए, इसकी भी आर्म मैंने निकाल दी और ये बॉल जॉइंट का सेम वही पोजीशन है जो कि उस वाली वीडियो में मैंने दिखाया था आपको, उस साइड था। और ये जो इसका बुश है ये भी टोटल डैमेज हो गया है, लेकिन घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, इतना कुछ है नहीं, जो भी है वो सामने ही आएगा आपके कि क्या क्या मैं कर रहा हूँ। ये देखिए, आर्म टोटल मैंने देख लिया कि ठीक है, ये बुश भी थोड़ा बहुत चटक रहा है एक साइड से। अब स्टीयरिंग एंड को मैं रिमूव करता हूँ। स्टीयरिंग एंड को भी चेक करेंगे। देखिए, इसमें इतनी हार्डनेस है जितनी की होनी चाहिए, अभी कोई दिक्कत नहीं, तो इसको मैं रिप्लेस नहीं करूँगा। अब मैं रिमूव करूंगा इसका कैलिपर। कैलिपर रिमूव करने के बाद ब्रेक पैड की पोजीशन चेक करेंगे और सबसे पहले कैलिपर को सेफ प्लेस पे लटका लेना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट काम है, अदरवाइज नहीं होता है तो पाइप इसका डैमेज हो सकता है। अब ये ब्रेक पैड्स हैं, ये वाला ब्रेक पैड ठीक है, इसको मैं क्लीन करूँगा। और इस वाले ब्रेक पैड में ये थोड़ा सा एक तरफ को मार्क दिख रहा है, ये मार्क जो है निशान है इस चीज़ का कि जल्दी कैलिपर पिन आपकी ख़राब हो जाती, जाम हो जाती। क्यों? क्योंकि ये प्रेशर इसका इवन नहीं लग रहा है एक तरफ से, और इस तरह से घिसाई भी कम होगी इसकी। और ये है इसकी पिन जिसका लुब्रिकेंट ऑलमोस्ट ख़त्म होने पे है। और इस वाले अगर लुब्रिकेंट हम टाइम से करें तो हमको कैलिपर पिन कभी चेंज करने की ज़रूरत नहीं होती है। और अब देखिए मैं मार्केट से क्या लेके आया हूँ, एमजीपी की ये पूरी आर्म ली है मैंने, ये दो आर्म ली, नौ नाइन हंड्रेड के अप्रोक्स मुझे एक मिल गई थी, ये तो टोटल एटीन हंड्रेड का मैंने सामान लिया है, दो आर्म सिर्फ, और इसके अलावा मैंने कुछ भी नहीं लिया है। और इस पर थोड़ा सा मैं ग्रीस लगाऊंगा। ग्रीस लगाने से होगा ये, एक तो ये इजीली फिट हो जाएगा और दूसरा कभी इसके अंदर वॉशिंग वगैरह होती है तो पानी नहीं जाएगा, पानी नहीं जाएगा और कभी ये चरमराहट की जो नॉइस आती है वो जल्दी यहाँ पर आएगी नहीं। और ये पार्ट्स को ओपनिंग और फिटिंग का वीडियोस अगर मैं चाहता तो बीच में स्किप कर सकता था, आपका टाइम बचा सकता था, लेकिन नहीं, ये मैं क्यों दिखा रहा हूँ क्योंकि ये आपको देखना ज़रूरी है। इससे होगा क्या कि एक तो अगर आप काम करते हैं तो आप उस चीज़ को प्रॉपर देख पाएंगे और किसी भी काम को करने का एक सही तरीका देख पाएंगे। और सेकंड थिंग, अगर आप बाहर भी कहीं काम करवा रहे हैं तो आप उसको ये इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं कि ठीक है जी, इस बोल्ट पे ग्रीस लगाइए, आप यहाँ पे ऐसे टाइट कीजिए, तो उसको आप ये चीज़ बता सकते हैं। अदरवाइज़ गाड़ी उनकी नहीं है तो वो लोग इतना ध्यान देंगे नहीं, तो ये चीज़ आपको स्किप नहीं करनी है, प्लीज़ देखनी ज़रूर है। तो ये देखिए मैंने इस आर्म को किया फिट और पहले बोल्ट्स को रखा है ढीला, उसके बाद मैं इसको टाइट करूंगा जब मैं यहाँ पे इसका बॉल जॉइंट भी फंसा लूंगा। और बोल्ट के ऊपर मैं ग्रीस इस वजह से लगा रहा हूँ तो कि इन फ्यूचर ये बोल्ट जो है सीज ना हो और कभी भी बुश वगैरह इधर चलता है तो थोड़ी बहुत ऐसी नॉइस चरमराहट वगैरह की जो आती है वो इससे आएगी नहीं। और सही, एक चीज़ और होती है कि ये वाटरप्रूफ ग्रीस है तो वाटर इसके अंदर जल्दी जाता नहीं है, पानी नहीं जाएगा। अगर प्रेशर वॉशिंग वगैरह भी होती है तो ये उसके अंदर बना रहता है। तो इस ग्रीस को लगा के मैं इसको यहाँ पे टाइट कर रहा हूँ। मैं नहीं भी लगाता तब भी चल जाता है, लेकिन नहीं, मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ और रीजंस मैंने आपको इस चीज़ के बताए हैं। तो ये देखिए अभी मैंने इसको लगाया और यहाँ पे किया इसको टाइट, थोड़ा सा टाइट करूँगा और फाइनल टाइट फिर मैं इसको लास्ट में करूँगा जब मैं पूरा फिट कर लूँगा।
अब ये देखिए ये बॉल जॉइंट है, ये बॉल जॉइंट को मैं यहाँ लगाऊंगा और लगा देने के बाद से इसको सिंपल करना क्या होता है, हमको बोल्ट लगा के यहाँ लॉक भी करना होता है। तो पहले मैं इसको टाइट कर लेता हूँ क्योंकि वो फिट वहाँ पे प्रॉपर आ गया है। अभी प्रॉपर फिट आ गया तो मैंने इसको यहाँ से भी फुल टाइट कर दिया। और ये नीचे वाला बोल्ट, ये नीचे वाला बोल्ट भी मैंने उस समय लूज़ रखा था और फाइनल में क्योंकि लास्ट में टाइट कर रहा हूँ। अब बॉल जॉइंट का नट टाइट करने के लिए मैं स्पिनर का यूज़ करूंगा क्योंकि यहाँ पे सॉकेट प्रॉपर फिट नहीं होगा क्योंकि जगह इतनी नहीं है यहाँ पे। और इसको मैंने टाइट किया और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं करना है और बहुत लूज़ भी नहीं छोड़ना है, एक हिसाब से हमको इसको टाइट करना है। बोल्ट की जितनी थिकनेस है उस हिसाब से इसको टाइट किया जाता है। ये देखिए मैंने इसको टाइट किया और अब यहाँ पे करना क्या है, पिन से इसको लॉक करना है। लॉक करना इसलिए ज़रूरी होता है इन फ्यूचर कभी ऐसा ना हो कि ये वाइब्रेशन वगैरह से बोल्ट ढीला हो तो ये पूरा बाहर आ जाए, तो ये बाहर आने से रुकने के लिए लॉक है। और इसी तरह से लॉक, एक लॉक और होगा जो कि स्टीयरिंग एंड के अंदर होगा, तो उसको भी मैं वहाँ लगाऊंगा टाइट करने के बाद। और इसको लॉक करके प्रॉपर मैंने थोड़ा अंदर कर दिया। अब ये बॉल जॉइंट है, सॉरी ये स्टीयरिंग एंड, स्टीयरिंग एंड का मैंने बोल्ट लिया और इसको टाइट करूंगा। टाइट करने के बाद सेम उसी तरह से इसको भी पिन लॉक करूंगा। पिन लॉक करना ज़रूरी होता है। पिन लॉक ज़रूरी क्यों होता है ये मैंने आपको बता दिया कि वाइब्रेशन से कभी भी बोल्ट लूज होगा तो ऐसा नहीं होगा कि रिस्क हो जाए, ये चीज़ बाहर आ जाए, तो बाहर नहीं आएगी, कम से कम ये वहाँ अटका रहेगा अगर लूज भी रह जाता है तो। और ये ब्रेक पैड्स हैं, ब्रेक पैड्स को मैं क्लीन करूँगा एक बराबर प्लेन सरफेस पे रख के, इसके ऊपर सैंड पेपर लगा के और मैं इसको अच्छे से घिसूंगा और घिस के इसको साफ़ करूंगा। बीच की इसकी लाइनिंग है, ये लाइनिंग भी एक बार मैं स्क्रू ड्राइवर से क्लीन कर लूँगा। ये वाली लाइनिंग जो है ये, इसको भी क्लीन कर लूँगा। ब्रेक पैड साफ़ करके लगा दूंगा क्योंकि हाँ अभी इतने ब्रेक पैड हैं कि अभी मुझे ज़रूरत नहीं है इसको चेंज करने की। एक बार इसके चेंज होंगे वो फाइनली लास्ट में एक बार मैं कभी चेंज करूँगा तो उसका भी वीडियो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, लेकिन हाँ फ़िलहाल अभी ज़रूरत नहीं है। इसको क्लीन कर लिया मैंने और प्रॉपर क्लीन कर लेंगे, जितना आपको चाहिए अपने हिसाब से रब कर सकते हैं। और फाइनल देखिए अब ये है कैलिपर पिन। कैलिपर पिन जो है लुब्रिकेट नहीं होगी तो मेटल टू मेटल कांटेक्ट होगा और वो बहुत जल्दी ख़राब होगी और इसकी नॉइज़ भी ज़्यादा आती है। ग्रीस इसमें जो यूज़ करते हैं वो स्पेशल ग्रीस रहता है, सिलिकॉन ग्रीस रहेगा और ये हाई टेम्परेचर है, गर्म होने के बाद होगा क्या कि ये पिघल के बाहर नहीं आएगा और ये प्रॉपर वहाँ बना रहेगा तो मेटल टू मेटल जल्दी कांटेक्ट होने का नंबर आएगा नहीं और ये पिन जल्दी ख़राब नहीं होगी। अदरवाइज़ दूसरा कोई ग्रीस यूज़ करेंगे तो होगा क्या कि ये पिन वहाँ पे जाम हो सकती है या फिर ग्रीस बाहर आ जाए, बहुत सारी दिक्कतें आती हैं ये। लेकिन छोटा सा पॉइंट है, लेकिन ये ध्यान देने का पॉइंट है। तो ये ग्रीस यहाँ पे मैं लगाऊंगा और पिन को साफ़ करके।
पिन को साफ़ किया, दोनों पिन मैंने लुब्रिकेट करी और इसको मैं प्रॉपर फिट करूँगा। ये देखिए, ये दोनों पिन हो गई रेडी। रबर, पहले मैं इसको रबर फिट कर लूँगा। रबर भी मैंने साफ़ कर ली थी दोनों। इसके बाद ये रबर फिट करने के बाद सिंपल करना क्या है, ये कैलिपर पिन इजीली हमको यहाँ पे लगा देनी है। और ये रबड़ ऊपर से इसलिए चढ़ा देनी है, क्यों? क्योंकि डस्ट वगैरह इसके अंदर ना जाए। थोड़ी बहुत भी अगर डस्ट जाएगी तो डस्ट क्या होगा, ग्रीस के साथ मिलके फिर वो उसको जाम करने लगेगी। तो ये डस्ट प्रूफ करने के लिए सिर्फ रबर है, रबर हमने ऊपर से लगा दी और ये फ्री हो गया है। अब ये सिम्स के ऊपर मैं थोड़ा थोड़ा ग्रीस लगा रहा हूँ, वो इस वजह से ताकि जब भी ब्रेक पैड अंदर जाए तो स्मूथली अंदर चला जाए। मेरी हमेशा से कोशिश ये रहती है कि आप लोगों तक कुछ ना कुछ अच्छा पहुँचा पाऊँ और कुछ ऐसा बनाऊँ जो आप लोग जिससे कुछ ना कुछ सीख पाएँ। फिर भी अगर कुछ रह जाता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर मुझे इंस्टा पे मैसेज कर सकते हैं। ये देखिए, अभी मैंने पैड लगाया और ये पैड स्मूथली अंदर गया और इसी तरह से दूसरी साइड का पैड भी मैं फिट करूंगा। और फिट करने के बाद सिंपल होना क्या है, हमारा कैलिपर। इस कैलिपर को मैंने एक सेफ पॉइंट पे लटकाया हुआ था, इसको मैंने हटा दिया और हटाने के बाद सिंपल इसको मैं यहाँ पे फिट कर दूंगा। बहुत इजी है इसको फिट करना, कोई बहुत बड़ा काम है नहीं। सिंपल ये कट मैच करने होते हैं, जो कि कट यहाँ से मैंने मैच किए, पिन के अंदर बने हुए होंगे दोनों पिन के साइड में कट मैच किए और ऊपर से हमने क्या किया, ये बोल्ट लगा दिया, एक ये बोल्ट और दूसरा बोल्ट। ग्रीस मैंने दो सब में सारे बोल्टों में लगाया है, ग्रीस इसी वजह से लगाया ताकि वो सीज ना हो। अभी ये पूरा कैलिपर तो फिट हो गया और ये फाइनली इसको मैं एक बार टाइट कर दूंगा। टाइट करने के बाद होगा क्या कि मेरा ये सस्पेंशन का जो पार्ट था लगभग फिट हुआ। अब है मेन चीज़। मेन चीज़ क्या आती है, इसका व्हील को टाइट करना। व्हील को टाइट करना आपको ऐसा लग रहा होगा कि बहुत आसान है, लेकिन नहीं, इसके कुछ पॉइंट्स हैं जो कि आपको देखने ज़रूरी हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे ग्रीस लगाया है इस पॉइंट पे भी। और व्हील टाइट करने के समय कभी भी आपको करना क्या होता है, व्हील को पहले प्रॉपर मैच करना है। मैच करने के बाद आमने और सामने के बोल्ट यानी कि फ्रंट साइज के बोल्ट, ये दोनों पहले लगाने होते हैं और फिर इस साइड के पहले क्रॉस में। टाइट करते समय भी हमको यही चीज़ ध्यान देनी होती है। कई बार व्हील की फिटिंग की वजह से भी हमको कभी नुकसान उठाना पड़ता है, कई बार ऐसा होता है। और व्हील फिट करना आपको देखना इसलिए ज़रूरी है कि ये तो आप काम करें या ना करें, कभी भी आपका टायर पंक्चर होगा तो आपको ये करना ही पड़ेगा। ये देखिए एक साइड का किया, फिर इधर का टाइट किया, फिर इधर का, फुल टाइट एक साइड नहीं करना है, यानी कि धीरे धीरे इसको टाइट करना है। और मैंने जैसा ये पार्ट किया वैसे ही दूसरी साइड कर लूंगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching.